Gtfuturetechnology में आपका स्वागत है। आज आपके सामने मैं लेकर आया हूँ एक शॉर्ट वीडियो जो रिलेटेड है simple dc motor से। यानी इस शॉर्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से कुछ टाइम में ही हम एक simple dc motor बना सकते हैं, जो हम छोटे-छोटे बच्चों को और अपने बच्चों को दिखा सकते हैं, उन्हें मोटिवेट कर सकते हैं कि एक्चुअल में जो मोटर है हमारी किस तरीके वर्क करती है। मैंने आपको बताना चाहूँगा कि dc motor एक ऐसा डिवाइस है जो कन्वर्ट्स करता है आपका electric energy into mechanical energy, यानी वो इलेक्ट्रिक एनर्जी को लेता है और उसे मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। तो simple dc motor के लिए कुछ मेन पार्ट्स हैं, जैसे मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि पहला जो मेन पार्ट है, यानी एक dc motor बनाने के लिए पहला मेन पार्ट जरूरी है, वो है मैग्नेट्स। दूसरा कॉइल, यानी नंबर ऑफ टर्न्स। कोई भी एक हम एक L length of the conductor हम लेंगे, अगर उसके हम number of turns N number of turns कर देंगे तो वो बनती है कॉइल। तीसरा है हमारा बैटरी सोर्स, जो हम, हमें ज़रूरत है इस वीडियो के अंदर, वो 9 वोल्ट से 12 वोल्ट के डीसी सोर्स की ज़रूरत है। और जो लास्ट वन है वो रहा हमारा कनेक्टिंग वायर्स। तो कहने का मतलब है कि simple dc motor को हम बना सकते हैं। जो सामान चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। पहला तो ये आपके सामने जो बॉक्स दिखाई दे रहा है, ये हमारा एक वॉच का बॉक्स है जो मैंने लिया है, उस पर simple एक टैगिंग लगा दिया गया है। simple एक प्लास्टिक का बॉक्स है। एक simple dc motor बनाने के लिए ये मैंने कुछ सामान यहाँ पर आपके सामने दिखा रखा है। तो पहला सामान जो है इसके अंदर वो आपको चाहिए कटर। मैंने यहाँ पर दो सेफ्टी पिन भी यूज़ करा है। ये conductor है आपका, कॉपर conductor है। ये 9 वोल्ट डीसी सोर्स है। यहाँ पर मैंने दो मैग्नेट यूज़ करा है, दिस इज परमानेंट मैग्नेट। ये बॉक्स मैंने इसलिए लिया है क्योंकि मुझे कॉइल बनानी है, एन नंबर ऑफ टर्न्स बनाने हैं कॉइल के, तो ये बॉक्स उसमें यूज़ करूंगा मैं। एक ग्लू स्टिक, एक फेविक्विक मैंने यहाँ पे लिया, इंस्टेंट एडेसिव है ये। और यहाँ पर दो वायर्स यूज़ करा है, एक ग्रीन वायर एक ब्लैक वायर। एक को मैं पॉजिटिव यहाँ पर एज्यूम करूंगा, दूसरे को नेगेटिव, जो मैं डीसी सोर्स से कनेक्ट करूंगा। जैसे कि मैंने अभी बताया था वीडियो में, ये आपका प्लास्टिक बॉक्स है, मैंने वास से लिया है, ये इसका बेस बनेगा और ये आपका मल्टीमीटर है। तो दोस्तों ये सारी, अ, जो हमारे सामने सामान है ये रिक्वायर्ड है कोई भी simple dc motor बनाने के लिए। चलिए अब हम स्टा-, स्टार्ट करते हैं dc motor का कंस्ट्रक्शन।
सबसे पहले हमको क्या करना है, एक एम्प्टी बॉक्स लेना है, प्लास्टिक का इस तरीके का बॉक्स मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है। और मैग्नेट लेना है। हम क्या करेंगे यहाँ पर, ये मैग्नेट जो है इसको यहाँ पर हम पेस्ट करेंगे, क्योंकि ये हमारा बेस बनेगा। ये एक ऐसा magnetic field बनाएगा जिसके, जिसके इंटरेक्शन के साथ कॉइल हमारी मूव करेगी, रोटेट करेगी। तो सबसे पहले हम यूज़ करते हैं, ग्लू यूज़ करते हैं यहाँ पर, और इस मैग्नेट को हम यहाँ पर पेस्ट करते हैं। ये देखिएगा, ये जो बॉक्स है इसके ऊपर हमने मैग्नेट यहाँ पर पेस्ट कर दी with the help of quick adhesive. देखिएगा ये जो मैग्नेट है इस बॉक्स के साथ चिपक चुका है। अब हमको क्या करना है, ये दो सेफ्टी पिन लेने हैं और इसके दोनों साइड में इस तरीके से यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। देखिए इस तरीके से ये वो स्ट्रक्चर बनेगा, बेस बनेगा जिसके ऊपर हमारी जो कॉइल है इसके सपोर्ट से ही हमारी कॉइल मूव करेगी magnetic field में। देखिएगा यहाँ पर और यहाँ पर हम इसे पेस्ट कर देंगे। चलिए अब हम इसे पेस्ट करते हैं, इसे हम चिपकाते हैं अच्छी तरीके से। ये देखिएगा क्विक एडेसिव से हमने यहाँ पर इसे चिपका रहे हैं हम। देखिएगा एक साइड सेफ्टी पिन यहाँ पर चिपक चुकी है। ऐसा ही हम दूसरी साइड भी करेंगे, इसे हम पेस्ट करेंगे। इतना ध्यान रखेंगे कि इसका और इसका जो लेवल है वो सेम रहना चाहिए। ये देखिएगा सेम लेवल पे होना चाहिए। देखिएगा इस वाले बॉक्स पर दोनों सेफ्टी पिन यहाँ पर मैंने चिपका दिया है with the help of quick adhesive. तो अब हमारा जो मेन पार्ट यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। पहला मैग्नेट हमने यहाँ पर चिपकाया, ये बेस है, ये दो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर बनाए हैं जिसके ऊपर हमारी जो कॉइल है सपोर्ट पे रहेगी और मूव करेगी इनसाइड द magnetic field. अब हम नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हमको क्या करना है कि सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये जो हमारे सपोर्टिंग है इसमें इस साइज़ की कॉइल, अगर हम इस पर हम coil N number of turns of the coil अगर हम यहाँ बनाते हैं तो यहाँ पर ये बिल्कुल सही बैठ रहा है इसका। यानी अगर सपोर्टिंग स्ट्रक्चर पर हम कॉइल रखेंगे तो इतना साइज़ काफ़ी है इसे मूव करवाना with in the magnetic field. चलिए अब हम कॉइल बनाते हैं। कॉइल बनाने के लिए हमको क्या करना है, कि ये conductor लेना है, लॉन्ग conductor लेना है और इस तरीके से हमें इसे करना है कि इसकी एन नंबर ऑफ टर्न्स हमारे यहाँ पर वाउंड करने हैं। तो कुछ हम पार्ट यहाँ पर छोड़ देते हैं, ये देखिएगा कुछ पार्ट हम छोड़ रहे हैं यहाँ पर और इसके ऊपर वाउंड कर रहे हैं N number of turns. N number of turns का मतलब आप कितने भी टर्न्स ले सकते हैं। ये देखिएगा one two three four five six seven eight, ये देखिएगा यहाँ पर ये कॉइल बनती जा रही है इसकी, nine ten and eleven and twelve. ये देखिएगा अब हम इसे यहाँ से निकाल लेते हैं। इसका काम यहाँ पर ख़त्म हो गया है। तो ये देखिएगा ये इस टाइम आपके सामने कॉइल हमारी बन गई है। इसके दो एंड है हमारे, स्टार्ट एंड और फिनिश एंड। अब हमको क्या करना है, इसे ग्लू की सहायता से इसको हम सॉलिड बना देंगे। इस टाइम आप देखेंगे ये लूज़ हो रही है। हमको ऐसा करना है कि लूज़ ना हो, ये आराम से एक कॉइल बन जाए जो अलग-अलग वायर्स यहाँ पर जो हैं वो चिपक जाएं एक साथ। तो इसमें हम एडेसिव का ही यूज़ करेंगे। यहाँ पर में आप एक काम और पहले कर सकते हैं कि, अ, ये अपनी, अ, साइड से हिले ना, इसके लिए हम इसमें एक इस तरीके से हम इसे घुमा देंगे। घुमाने से क्या होगा, ये कॉइल हमारी मजबूत हो जाएगी और मूव नहीं करेगी। ये, ये देखिएगा इस तरीके से। और सेम यहाँ पर हम करेंगे। देखिए एक साइड से तो यहाँ पर हमने इसे, आ, इसको लपेट दिया है जिससे थोड़ी मजबूत हो गई है कॉइल। और ऐसा ही सेम हम इस साइड से करेंगे। ये देखिएगा ये आपकी ये यहाँ पर कॉइल कंप्लीट हो चुकी है। एक कॉइल है, एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं, जिसमें हमने ट्वेल्व टर्न्स लिया था और simple इसके दो एंड आ गए हैं, एंड फर्स्ट और एंड सेकंड। अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में, इसके ऊपर हम ग्लू डालेंगे, यहाँ पर एडेसिव डालेंगे, जिससे ये हमारी मजबूत हो जाएगी और भी मजबूत हो जाएगी। इससे फ़ायदा ये रहेगा कि एक प्रॉपर शेप मिलेगी इसे हमें। इस कॉयल को एक प्रॉपर शेप देने के लिए इसे हम एडेसिव से मजबूत कर देंगे। देखिएगा, मजबूत करने के लिए मैं इस पर एडेसिव की एक लेयर डाल रहा हूँ यहाँ पर। सेम यहाँ पर करना है दूसरी साइड हमको। देखिएगा, यहाँ मैंने एक एडेसिव की लेयर यहाँ पर अप्लाई कर दिया है, जिससे क्या होगा, एक प्रॉपर शेप तो आई गई है और कॉइल सारी जो कंडक्टर्स हैं आपस में ये चिपक जाएंगे। देखिएगा, जैसे मैंने पहले बताया था, बेस इसका तैयार हो चुका है। कॉइल पे जो मैंने एडेसिव डाला था वो सूख चुका है और ये मजबूत हो गई है कॉइल। अब हमको क्या करना है, हमको इस सपोर्टिंग स्ट्रक्चर पर, इस सपोर्टिंग स्ट्रक्चर, इस सेफ्टी पिन पर इस कॉइल को माउंट करना है। तो इसके लिए हम क्या देखते हैं, हम यहाँ पर ये देखते हैं कि कितना वायर हमको कट करना है, यानी एक्स्ट्रा वायर हमेशा कट रखना है हमको यहाँ पर। यानी कि ये जो है इतना वायर यहाँ काटेंगे, सेम इतना वायर यहाँ पर काटेंगे। वायर काट लेते हैं हम। मैंने बताया था एक्स्ट्रा वायर जो है वो कट कर देना है। सेम इतना ही हम वायर कट करेंगे यहाँ पर, ये जो कंडक्टर है ये देखिएगा। अब इसको मैं ये दिखाना चाहूँगा कि ये सपोर्टिंग स्ट्रक्चर किस तरीके से काम करता है। ये देखिएगा सपोर्टिंग स्ट्रक्चर, थोड़ा और काट लेते हैं हम यहाँ से। ये देखिएगा, ये वो कॉइल है जो मूव करेगी with in the magnetic field. अब आपके सामने यहाँ पर रखा हुआ ये देखिएगा, इस तरीके से ये मूव करेगी with in the magnetic field. जैसा आप यहाँ देख रहे हैं इस टाइम जो मैंने कॉइल सपोर्टिंग स्ट्रक्चर पर हमने यहाँ रख रखा है, ये वर्टिकल माउंट है। इस टाइम हमको ऐसा ही इस वर्टिकल माउंट को लेना है और इसमें हाफ पोर्शन से, हाफ पोर्शन से हमको इसकी इंसुलेशन लेयर उतारनी है। हाफ पोर्शन से, ध्यान रखिएगा, हाफ पोर्शन से हमको ये इंसुलेशन उतारनी है। तो इसके लिए हम ये ले लेते हैं, प्लास्टिक का पार्ट ले लेते हैं और इस तरीके से रखते हुए देखिए वर्टिकल हमने इसे रख रखा है और कोई भी ब्लेड वगैरह से हम हाफ पार्ट से इसे उतार लेंगे। देखिएगा इसे वर्टिकल रखते हुए हमने इसके हाफ पोर्शन से इसकी एक इंसुलेशन की लेयर उतार दी है। सेम हमें इस साइड करना है, दूसरी साइड में, और इसके ऊपर जो हाफ पोर्शन की जो लेयर है इसको हमको उतारना है। ध्यान रखिएगा नीचे वाली साइड से कभी भी इंसुलेशन लेयर नहीं हटाना है, खाली ऊपर वाली लेयर से ही हाफ पोर्शन से हमको इंसुलेशन लेयर हटाना है। अब इसकी भी हम हटाते हैं with the help of some blade और कोई भी आप नाइफ भी ले सकते हैं। देखिएगा इस कॉइल पर से हमने इंसुलेशन की लेयर हमने यहाँ से ब्लेड की सहायता से इसको उतार दिया है। अब ये हमारी कॉइल भी कंप्लीट हो गई है, बेस भी कंप्लीट हो गया है, इसको हम रोटर भी बोल सकते हैं, magnetic field भी हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब लेंगे हम वायर, हमें ये कनेक्टिंग वायर्स के लिए हमें इसको यूज़ करना है, यानी ये वायर पॉजिटिव हमने एज्यूम करा था, इसे हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे या यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। सेम ये ब्लैक हमारा नेगेटिव वायर है, वो कहीं पे भी कनेक्ट, यानी पॉजिटिव यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, नेगेटिव यहाँ कनेक्ट करेंगे, तो हमारा एक सप्लाई मिल जाएगी, जो हमारी सप्लाई आएगी इस 9 वोल्ट डीसी सोर्स से। वायर काट लेते हैं हम, देखिएगा हमने वायर ये कट कर लिया है विद हेल्प ऑफ कटर। इस टाइम आप देखिएगा ये दो वायर आ गए हमारे, मैंने बताया था ये हम पॉजिटिव मानेंगे और ये नेगेटिव मानेंगे। अब ये वायर हम क्या कनेक्ट करते हैं इस जगह सप्लाई के लिए, that's why it is called connecting wires.
देखिएगा, ये हमने कनेक्ट कर दिया है पॉजिटिव वायर के लिए और ये नेगेटिव वायर के लिए। देखिएगा हमारा जो है 80% काम कंप्लीट हो चुका है। सपोर्टिंग सेफ्टी स्पिन, ये वायर्स हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव के लिए। ये हमारी मैग्नेट है, परमानेंट मैग्नेट। एक मैग्नेट और हम कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पर, ये देखिएगा, ये मैग्नेट हमने यहाँ पर इसके साथ जोड़ दिया है। इस टाइम इसकी magnetic field स्ट्रेंथ बहुत ही बढ़ चुकी है। एक बार हम इसे ट्राई कर लेते हैं, देखते हैं ये सही बैठा है नहीं बैठा। ये देखिएगा बिल्कुल परफेक्ट बैठा है, ये बिल्कुल परफेक्ट है इस टाइम। ये इस टाइम हमारा जो 90% हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है कंस्ट्रक्शन। एक बार हम मैं दोबारा बता देता हूँ आपको, ये प्लास्टिक का हमने लिया था बॉक्स, ये दो मैग्नेट है परमानेंट मैग्नेट, ये सेफ्टी पिन बेस के लिए सपोर्टिंग के लिए, दो कनेक्टिंग वायर्स और ये, ये रही आपकी कॉइल। हमारी कंस्ट्रक्शन पूरी हो चुकी है simple dc motor की। अब हम इसे ऑन करते हैं। ऑन करने के लिए हमने सप्लाई दिया है यहाँ पर 5 वोल्ट डीसी सप्लाई जो एक चार्जर के थ्रू आ रहा है। अब मैं इसको ऑन करता हूँ सप्लाई को, देखिएगा किस तरीके से हमारी जो कॉइल है वो मूव करने लगी इनसाइड द magnetic field और कितनी अच्छी स्पीड से ये रन कर रही है यहाँ पर। यहाँ सिर्फ मैंने भी 5 वोल्ट डीसी सप्लाई दिया है, अगर ये 12 या 15 वोल्ट होती तो और भी अच्छी स्पीड मिलती। Greater be the voltage greater be the speed. दोस्तों आपके सामने ही है dc motor जो मैंने अभी आपको कंस्ट्रक्शन बताई थी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें Gtfuturetechnology को। मैं निरंतर ऐसी ही आपकी नॉलेज बढ़ाने के लिए वीडियो लेके आता रहूँगा। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा ये सारी वीडियोज़ मेरी अपनी वीडियोज़ हैं, मैं खुद इसमें शामिल रहता हूँ। और ये जो आपके सामने इस टाइम जो simple dc motor है ये मैंने अपने हाथ से खुद ही बनाई है आज। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो कुछ आपको मोटिवेट करती हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें Gtfuturetechnology को। दोस्तों एक बार और हम रन करवाते हैं, देखिएगा, ये देखिएगा, ये है हमारी simple dc motor. दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें Gtfuturetechnology को। मैं दोबारा हाजिर होऊंगा एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे विदा चाहता हूं। Okay bye, have a nice day.